जब किसी से प्यार हो जाता है तो पेट में गुदगुदी क्यों होने लगती है और फूक लगनी क्यों बंद हो जाती है और रातों की नीद क्यों उड़ जाती है तो इसका मात्र एक ही जबाब है हमारे सरीर में बनने वाले हार्मून्स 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 ह और आप देख रहे हैं माई चनल बाइलोजी भाई मिरास आज मैं आपको पताने जा रहा हूं हमारे सरीर में कौन-कौन सा हार्मोंस हमसे क्या क्या करवाता है अन्जली राहूल से कहती है कुछ-कुछ होता है राहूल राहूल समझ लेता अगर उसके भी हार्मोंस अंजली की तरह रियक्ट कर रहे होते लेकिन हम मुवी की बात करें तो राहूल के भी हार्मोंस एक्टी हो जाते हैं लेकिन यह हार्मोंस का चक्कर है तो चलिए समय लेते हैं प्यार वाले हार्मोंस को जब हम किसी के तरफ एक्ट्रक्टिव फील करते हैं तो हमारे सरीर में डोपामीन की मात्रा बढ़ने लगती है इसके कारण दिल जो हथा है वो धगढ़ करने लगता है और जब हम रिलेसा सिप में होते हैं तो सेरो टोनीन का लेबल बढ़ जाता है हमारे बलड में और हमें अच्छा महसूस होने लगता है और जब हम किसी को प्यार से चूते हैं तो आकसी टोसीन निकलने लगता है इसका भी लेवल बढ़ जाता है हमारे खुन में और यहाँ दो लोगों के बीच विश्वास कायम करने में बड़ी भूमी का निभाता है और जब वेक अप हो जाता है तो सिर्फ बुरे ख्याल आते ह क्योंकि तब डोपामीन और आकसी टोसीन दूनू की ही मातरा घटने लगती है खुसी का एहसास भी कम होने लगता है और उदास होकर गाना गाने लगते हैं तुझे याद न मेरी आई किसी से अब क्या कहना हमारी खुसी हमारा चिचिडापन हमारा गुसा इस सब की ओजा है हमारे सरी में बनने वाले हार्मोंस यहां तक की भी अगर हम गाड़ी ड्राइब कर रहे होते हैं अचानल से कोई बंदा सामने आ जाता है और हम ब्रेक मार देते हैं उस कंडिशन में बच जाता है तो हमें बहुत गुसा आता है कि उस सामने क्यों आया इसका भी करण हमारे स सरी में हार्मोस भी बनते हैं जैसे कि अगर हम बात करें अगर कुछ लोग किसी कारण अगर चट पर चड़े हुए हैं पैर फिसल गया या किसी कारण वह चट से लटक जाते हैं बाहर के साइड में या चटानों पर पहाडों पर लुक्चड़ रहे होते हैं उस कंडिशन में अपने हाँ से रोकर हम कह सकते हैं कि पहाडों पर लटक जाते हैं उस कंडिशन में वे बहुत ज़्यादा धर होते हैं और उस कंडिशन में होता क्या है कि उनके सरीर का जो किड़नी है हम कह सकते हैं जो गुर्दा है उसके उपर एक गरंती पाई जाती है जिसका नाम है वह सब्सक्राइब करें दिन कोका सब्सक्राइब की चाहरते है लोगों को सब्सक्राइब खेल में या खत्रनाग जो भी काम हम कह सकते हैं उसमें लोग को मज़ा आता है अब तो हम समय लेते हैं कि जो हमारा ब्रेन है उसमें गरंती है जिसका नाम है प्यूटिटरी गरंती इसका काम होता है हार्मोस को रेगुलेट करना कुल मिला जुला कर दिखा जाए तो हार्मोस ह अगर आप चाहते हैं ऐसे ही नालिजवल वीडियो आपको मिलती रहे तो हमारी चैनल को सब्सक्राइब कर लेजेगा अगर आपको लगा कि आज आपने कुछ नगा सिखा तो सब्सक्राइब बनता है और हमारे वीडियो को लाइक करें जिससे हमें मोटिवेसर मिलेगा हम इसे और अच्छी वीडियो आपके लेके आएंगे और इस वीडियो को सेयर करें दोस्तों दोस्तों आज के लिए बस इतना ही धन्यवाद आप सब का